अब मेरा विनम्र अनुरोध माननी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी से कि आप विशिष्ट जनों की सभा को संबोधित करें एवं हम सभी का मार्ग दर्शन करें आदर्णिय उप्राष्पति जी आदर्णिय स्पीकर महुदय मंच पर विराजमान सभी वरिष्ट महानुभाव और 140 करोड देश्वासियों के प्रतिनिधी सभी मान्य सामसत्गण आपको और देश्वासियों को गनेश्च चतुर्थी की अनेक अनेक शुप्ताम्र है आज नए संसद भवन में हम सब मिलकर के नए भविष्च का स्री गनेश करने जा रहे हैं आज हम यहां विख्षीद भारत का संकल्प दोहराना फिर एक बार संकल्ब बद्ध होना और उसको परिपूर्ण करने के लिए जी जान से जुटने के इरादे से नए भवन की तरप्रस्थान कर रहे हैं सम्मानिय सभाग्र यह भवन और उसमें भी यह सेंट्रल हॉल एक प्रकार से हमारी भावनाओं से भरा हुआ है हमें भावुग भी करता है और हमें हमारे करतव्य के लिए प्रेरित भी करता है आज हादी के पूर्व यह खंड एक प्रकार से लाइब्रेरी के रुप में इस्तिमाल होता था लेकिन बाद में सम्विधान सभागी बैठक यहां शुरू हुई और उन सम्विधान सभागी बैठकों के द्बारा गहन चर्चा विचाना करकर के हमारा सम्विधान यहीं पर आकार लिया यहीं पर 1947 में अंग्रेजी हकुमत ने सत्ता हस्तांत्र किया उस प्रक्रिया का भी साक्षी हमारा यह सेंटर हॉल है इसी सेंटरल हॉल में भारत के तिरंगे को अपनाया गया हमारे राष्ट्रगान को अपनाया गया और अईतिहासिक अवसरों पर आजहति के बाद भी सभी सर्वकारों के दर्मियान अनेक अवसरा आए जब दोनों सदनों ने मिलकर के यहां पर भारत के भागे को घढ़ने के पर विचार किया सहमती बनाई और निल्डे भी किये 1952 के बाद दुनिया के करीब 41 राष्टा देख्षोने इस सेंट्रल हॉल में हमारे सभी मान्य सांसदों को सम्मोधित किया है हमारे राष्टपती महोधोयों के द्वारा 86 बार यहां सम्मोधन किया गया है बीते साथ दसकों में जो भी साथी इन जिम्मेवारियों से गुज्रे है जिम्मेवारियों को समाली है अनेक कानूनों अनेक संसोधन और अनेक सुधारों का हिस्सा रहे हैं अभी तक लोगसभाव और राजसभाव ने मिलकर करीब करीब 4000 से दिक कानून पास किये हैं और कभी ज़रुवत पड़ी तो जोइंट शैसन के माध्यम से भी कानून पारित करने की दिशा में रननिती बनानी पड़ी और उसके तहद भी दहेज रोगठाम कानून हो बैंकिंग सर्विस कमिशन बील हो आतंग से लड़ने के लिए कानून हो ये संयूक्त सत्त्र में पास किये गए हैं इसी ग्रह में पास किये गए हैं इसी संसद में मुस्लिम बें बेटियों को न्याय की जो प्रतिक्ष थी शाहबानों केस के कारण कुछ उल्टी पाटी पर चल गई थी इसी सदन ने हमारी उस गलतियों को ठीक किया और तीन तलाग विरुद कानून हम सब ने मिलकर के पारित किया संसद्य बिते वर्षों में ट्रांसजेंडर को न्याय देने वाले कानूनों का भी निर्मान के इसके माध्यम से हम ट्रांसजेंडर के प्रती सद्भाव और सम्मान के भाव के साथ उनको नोकरी शिक्षा, स्वास बागी जो सुविधाये हैं एक गरीमा के साथ प्राप्त कर सके इसकी दिशा में हम आगे बढ़े हैं हम सभी ने मिलकर हमारे दिव्यांग जनों के लिए भी उनकी जरुनतों को देखते हुए उनके एस्पिरेशन को देखते हुए ऐसे कानूनों के निर्मान किया जो उनके लिए उजवल भविश्की गारंटी बन रहे हैं आर्टिकल 370 हटाने से लेकर विश्य ऐसा रहां जो सायद ही कोई दसक ऐसा होगा कि चर्चा नहुई हो चिंता नहुई हो और मांग नहुई हो आक्रोश भी वेक्त हुआ सभाग्रा में भी हुआ सभाग्रह के बार भी हुआ लेकिन हम सब का सोभाग है कि हमें सदन में आर्टिकल 370 से मुक्ति पाने का अलगावाद आतंकवाद के खिलाब लड़ाई लड़ने का एक बड़ा महत्तमुल कदम अरे इसे महत्तमुल काम में मानिय सांसदों की सांसद की बहुत बड़ी भूमी का है जम कश्मीर में इसी सदन में निर्मित हुआ सांविधान हमारे पुर्वजों ने दिया हुआ वो महा मुल्य दस्तावेज जम कश्मीर में लागू करते हैं तो इसे मिट्टी को प्रणाम करने का मन तर आज जम्मु और कश्मीर शांति और विकास के रास्ते पर चलने के लिए प्रतिबद्ध हुआ है और नए उमंग नए उत्सा नए संकल्व के साथ जम्मु कश्मीर के लोग आगे बढ़ने का कोई मोका आप छोड़ना नहीं चाहते है यह दिखाता है कि संसत के सदस्चों ने मिल करके संसत के भवन में कितने महत्वपुन काम किये है माने संसत गर लाल किले से मैंने कहा था यही समय है सही समय है एक के बाद एक घटनाओं की तरफ हम नजर करेंगे हर घटना इस बात का गवा दे रही है कि हाँ आज भारत एक नई चेतना के साथ पुनर जागरत हो चुका है भारत नई उर्जा से भर चुका है और यही चेतना यही उर्जा इस देश के कोटी कोटी जनों के सपनों को संकल्प में परिवर्तित कर सकती है और संकल्प को परिशम की पराकाश्ठा करकर के सिद्धी तक पहुँचा सकती है यह हम देख सकते हैं और मेरा भी स्वास है देश जिस दिशा में चल पड़ा है इच्छित परिणाम अवश्य प्राप्त होंगे हम गती जीतरी तेज करेंगे परणाम उतने जल्दी मिलेंगे आज भारत पांचवी अर्थ वोस्तापर पहुंचा है लेकिन पहले तीन में पहुंचने के संकल्प के साथ बढ़ रहा हूँ और मैं एक जिस्थान पर बैठा हूँ जो जानकार या प्राप्त होती है उसके आधार पर विश्व के गर्मान ये लोगों से बात्चीत करता हूँ उसके आधार पर मैं बड़े विश्वास से कह रहा हूँ हम में से कुछ लोगों की निराशा हो सकती है लेकिन दुनिया अस्वस्त है कि भारत टॉप थ्री में पहुंचे के रहेगा भारत का बैंकिंग सेक्टर आज अपनी मजबूती के कारण से फिर एक बार दुनिया में सकारात्मक चर्चा का केंदर बना हुआ है भारत का गवर्नेंट्स का मॉडल यूपी आई डिजिटल स्टेक मैं इस जी ट्वेंटी में देख रहा था मैंने बाली में भी देखा तकनोलोजी की दुनिया को लेकर के भारत का नवजवान जिस प्रकार से आगे बढ़ रहा है पूरे बिश्व के लिए कवतुग भी है आकर्षन भी है और स्विकृति भी है हम सब उस ऐसे कालखन में हैं मैं कहूंगा हम लोग एक भाग्यवान लोग हैं ऐसी भाग्यवान समय में हमें कुछ दाईत्म निभाने का अउसर आया है और हमारा सबसे वड़ा भाग्य है कि आज इंजियन एस्परेशन्स उस उन्चाई पर है जो शायत पिछले हजार साल में नहीं रहे होंगे गुलामी के जंजिरों ने उसके एस्परेशन्स को दबोच के रखा था उसकी भावनाओं को तहस नहस कर दिया था आजहां भारत में अपने सपने संजो रहा था शुनोतियों से जूज रहा था लेकिन मिलकर क्या जहां पहुचे है अब वहां वो रुकना नहीं चाहता है वो एस्परेशनल सुसाइटी के साथ नए लक्ष गणना चाहता है जब एस्परेशन सुसाइटी सपने संजोते ही हो संकल्प लेकर के निकल पड़ी हो तब पुराने कानूनों से मुक्ति पाकर नए कानूनों का निर्मान करके उजवल भविष्य के लिए एक मार्ग प्रसस्त करने का दाईत्वा हम सभी साउसदों का सभी शेस होता है साउसद में बढ़ने वाला हर कानून साउसद में होने वाली हर चर्चा साउसद से जाने वाला हर संकेथ इंडियन एस्पिरेशन को बढ़ावा देने के लिए ही होना चाहिए यह हम सब की भावना भी है कर्तब्य भी है और एक एक देश्वासी की हमसे अपेच्छा भी है हम जो भी रिफॉर्म करें उसके मून में इंडियन एस्पिरेशन सबसे सरवोच्च पद पर होना चाहिए प्रात्फिक्ता पर होना चाहिए लेकिन मैं बहुत सोच समझ करके कहना चाहता हूँ क्या कभी छोटे कैनवास पर कोई बड़ा चित्र बना सकता है क्या जैसे छोटे कैनवास पर बड़ा चित्र नहीं बन सकता वैसे हम भी अगर हमारे सोचने के कैनवास को बड़ा नहीं कर सकते तो भव्य भारत का चित्र भी हम नहीं अंकित कर सकते 75 साल का हमारे पास अनुभव है हमारे पूर्वजों ने जो कुछ भी रास्ते बनाएं उससे हमने सीखा है हमारे पास एक बहुत बड़ी विरासत है इस विरासत के साथ अगर हमारे सपने हमारे संकल पजूड जाए हमारा सोचने का दाइरा बदल जाए हमारा कैनवास बड़ा हो जाए तो हम भी उस भव्य भारत के चित्र को अंकित कर सकते है उस तश्वीर का खाका खीच सकते हैं उसमें रंग भरने का काम हम भी कर सकते हैं और आने वाली पीड़ी को वो भव्य दिव्य माँ भारती के हम उनको सुप्रत कर सकते हैं दोस्तों हम बुरुत काल के 25 वर्सों में भारत को अब बड़े केनवास पर काम करना ही होगा अब हमारे लिए छोटी-छोटी चीजों में उलजना वो वक्त चला गया है हमें आत्मनिर भर भारत बनाने के लक्ष को सबसे पहले परिपूर्ण करना चाहिए और हम से शुरुवात होती है हर नागरिक से शुरुवात होती है और आज दुनिया में भी एक समय ऐसा था कि लोग मुझे कहते थे हमारे बड़े बड़े बुद्धी जीवी और अर्थसात्री लिखते थे कि मोदी आत्मनिर भर की बात करता है तो अर्मटिलेटरिजम की सामने चुनोती तो बन नहीं जाएगा ग्लोबल एकनोमिक के जमाने में च्छीक तो नहीं होगा लेकिन पांच साल के भीतर भीतर देखा दुनिया भारत के आत्मनिर भर मोडेल की चर्चा करने लगे और कौन हिंदुस्तानी नहीं चाहेगा कि डिफेंस सेक्टर में आत्मनिर भर हो एनर्जी सेक्टर के में हम आर क्रिशी प्रधान देश हम कहते हैं खाने का तेल कि आप देश भाहर से लाएगा बहुत समय की मांग है कि हमें आत्म निर्भर भारत को संकल्प को पूरा करना यह हम संपादाइत्व है उसमें दल आड़े नहीं आते हैं तो दिल चाहिए देश के लिए चाहिए हमें अब मैनुफेक्ट्रिंग सेक्टर पर दुनिया में सर्वस्ट्रेश्ट बनने की दिशा में ही कदम रखने होंगे और मैंने एक बरलाल के लिए से कहां था जीरो डिफेक्ट जीरो एक फेक्ट हमारे प्रोड़क्ट में कोई डिफेक्ट नहों हमारी प्रक्रिया में परियावरण पर कोई इफेक्ट नहों ऐसा जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट वाला आमें धुनिया के सामने हमारे डिजाइनर, हमारी यहां निर्मान होरी डिजाइन्स, हमारे सौपफ़ेर, हमारे अग्रिकल्चर प्रोडक्स, हमारे हस्त सिल्प, हर शेत्र में अब हमें वैश्विक माप दंडों को पार करने के इरादे से ही चलना चाहिए, तब जाकर के विश्व के अंदर हम अपना जंडा फैरा सकते हैं मेरे गाउं में मेरा सबसे अच्छा हमाल हो इतनी बात नहीं चलेगी मेरे राज में मेरा सबसे अच्छा प्रोड़क नहीं चलेगा मेरे देश में मेरा सबसे अच्छा प्रोड़क नहीं चलेगा दुनिया में मेरा प्रोड़क्ट सबसे अच्छा होगा ये भाम होगा प्रोड़क्ट हमारी उनिवर्सिटी दुनिया के अंदर टॉप रेंकिंग में आएं अब इसमें हमें पीछे नहीं रहना है हमारे सिक्षा जगत को नई नेशनल एजुकेशन पालिसी मिली है एक खुलापन है सर्व स्विकृत बरी है उसके सहारे अब हमें चल्न पना है और दुनिया के इस टॉप पोस उनिवर्सिटी में अभी जब जी ट्वेंटी में विश्व के मेमान आए तो मैंने नालंदा की एक तश्वीर रखी दी वहाँ और जो मैं दुनिया को कहता था पंद्रा सो साल पहले मेरे देश में दुनिया के उत्तम से उत्तम उनिवर्सिटी हुआ करती थी तो उनके सुनते ही रह जाते थे लेकिन हमें उसे प्रेना लेनी है पर प्राप्टतों अभी करके रहना है यह हमारा संकल पहुना है आज हमारे देश का नौजवान खेल जगत के इंदर विन्या में हमारी पहचान बना रहा है टियर टू टियर फ्री सिटी से गाउँ गरीप परिवारों से गाउँ से देश के नोजवान देश की बेटे-बेटियां आज खेलकुत के जीवन में हमारा नाम रोशन कर रही है लेकिन देश चाहता है और देश का संकल्प होना चाहिए कि अब खेलकुत के हर पोडियम पे हमारा तिरंगा भी लहरा था होगा हमें अब पूरा दल पूरा हमारा दिमाग क्वालिटी पर फोकस करना ही होगा ताकि हम वीश्व की आशा पेक्षाओं के नुकूल और भारत के सामान ने मानुविके जीवन में भी क्वालिटी आफ लाइप के प्रती जो एस्प्रेशन बड़ा है उसको हम एड्रेस कर पाएं और जयते मैंने कहां हम भागवान हैं हम उस समय काम कर रहे हैं जब समाज अपने आप एक एस्प्रेशन सुसाइटी है हमार और भी एक भाग्य है कि हम उस समय हैं जब हिंदुस्तान युवा देश है हम दुनिया में सबसे ज़्यादा जन आबादी वालत देश बने ही है लेकिन सबसे बड़ी आबादी उसमें भी सबसे युवा ये पहली बार हुआ है जिस देश के पास यह युवा शक्ति हो युवा सामर्त हो तब हमें उसकी टालेंट पे भरोसा है हमें उसकी संकल पर शक्ति पर भरोसा है उसकी साहस में भरोसा है और इसलिए हम चाहते हैं कि दुनिया में भारत का युवा अग्रिम पंक्ति में नज़ाना चाहिए बोस्थिती प्यदा हुरी शायर आज पुरे दुनिया को स्कील मैंट पावर की बहुत बड़ी ज़रूत है और भारत वीश्वक की इस आवश्यक्ता की पूर्ति के लिए अपने आपको सज्ज कर सकता है और उन आवश्यक्ताओं को पूरी कर करके दुनिया में अपनी एक जगा भी बना सकता है और इसलिए वीश्वक में उनकी पावर की जरूत है इस प्रकार के उनको हिमन डिसोर्स की जरूत है उस्कील मैपिंग का काम भी चल रहा है और उस केमिक स्कील मैपिंग के अनुसार भारत के अंदर स्कील डवलप्मेंट के तरह हम बल दे रहे हैं और जितना जादा हम स्कील डवलप्मेंट पर बल देंगे भारत के नव जवानों का सामर्द वीश्व में अपना डंका बजाने में कोई कमी नहीं रखेगा और हिंदुस्तानी जहां गया है जहां गया है उसने अच्छाई की चाप छोड़ी है कुछ कर गुजरनी की छाप छोड़ी है ये सामर्द हमारे अंदर पहले से पड़ा हुआ है और हमारे पहले जो लोग गए होगे उन्होंने इस से चबी भी बना के रखी हुए आपने देखा हुगे पिछली दिनों करीब डेड़ सो नर्सिंग कॉलेज एक साथ खुलने का निर्णे किया पूरे दुनिया में बहुत बड़ी रिक्वार्मेंट है नर्सिंग की हमारी बेटी आँ हमारे बेटे उस छेत्र में दुनिया पे पहुंच सकते हैं कि आवश्रक्ताओं में भी योगदान दे सकते हैं कहने का तात्पर यही है हर छोटी चीज पर बारिकी से ध्यान देते हुए उस पर अपना ध्यान के इंद्रित करते हुए हमें आगे बढ़ना है हमें भविश्य के लिए सही समय पर सही फैसले भी लेने होते हैं हम फैसलों को टाल नहीं सकते हैं हम राजनीती गलाब नुक्षान के गणा भाग के अंदर अपने आपको बंदीद नहीं बना सकते हैं हमें तो देश के एस्पिरेशन के लिए हिम्मत के साथ नहीं निर्णे करने होते हैं आज सोलर पावर के सभल मुवमेंट हमारी भावी पीडी के लिए एनरजी क्राइसिस से मुक्ति की गारंटी दे रहा है आज मिशन हाइड्रोजन आने वाले दिनों में जो एन्वार्मेंट की चिंता है जो टेक्नोलोजी में बढ़लाव आ रहा है उसके समाधान का रास्ता देने का सामर्त रखती है आज हमारा सेमी कंड़क्टर जिस प्रकार से जीवन चलाने में हमारे रदे की जरुरत रहती है वैसे ही आज हमारी टेक्नोलोजी चीफ्स के बिना चल नहीं सकती और सेमी कंड़क्टर उसके लिए बहुत अनिवार्य हैं उस दिशा में हम आगे जाकर के एलेक्ट्रोनिक मेनिफेक्टर में कोई रुकावट ना आए और जीवन कहीं अटक न जाए उसलिए एक बहुत बड़ी मात्रा में हम काम कर रहे हैं जल जीवन मीशन हर जिले में 75 मुर्द सरवर हमारी भावी पीडी को हमारे बच्चे बच्चों को बच्के भी बच्चे उनको कभी पानी के बिना तरस्था न पड़े इसकी चिंता हम आज करते हैं विश्व के बाजार में हमारा हर व्यापार कारोबार पहुंचे कॉंपिटिटिव ताकत के साथ खड़ा रहे लॉजिस्टिक सिप सिस्टिम को और अधीक कम खर्च वाला बनाना एफिजन बनाना वो दीशा में हम बहुत नीत्या ले करके चल रहे हैं आज समय की मांग है कि भारत का एक ऐसा भारत के हम निर्मान करें नॉलेज इनोवेशन यह समय की मांग है और दुनिया में हमें अग्रिम पंक्ति में जाने का रास्ता भी है और इसलिए पिछले हमने समय पूलेशन पूलिश के साथ साथ टेक्नोलोजिय के बढ़ावे के लिए हमने रीसर्च और इनोवेशन का एक कानून भी पारित किया है ताकि हमारे देश के नौजवानों को इस इनोवेशन के और चंदरियान तीन की सबलता के बाद देश के नौजवानों के मन में विज्ञान की तरफ आकरशन बढ़ रहा है हमें मोका घवाना नहीं है हमारी युवाद पीडी को हमने रिसर्क रिनोवेशन के लिए पूरे अवसर देने है और इस इको सिस्थिम को बनाने के लिए हमने एक उजवल भविश के निर्मान की नीव रखी है आदरने बंदुगा सामाजिक न्यान हमारी पहली शर्त है बिना सामजिक न्याय बिना इसंतुलन बिना समभाव बिना समत्व हम इच्षित प्रणामों को घर के भीतर प्राप्त नहीं कर सकते लेकिन सामजिक न्याय की चर्चा बहुत सीमित बनके रह गई हमें उसको व्यापक रूप में देखना होगा हम किसी गरीब को कोई सुविधा दे किसी समाज में दबे कुचली व्यक्ति को कोई सुविधा दे वो तो सामाजिक न्याय के एक प्रक्या है लेकिन उसके घर तक पक्की सड़क बन जाए न वो भी सामाजिक न्याय के लिए उसको मजबूती देती उसके गरतिय नदिक में बच्चों के लिए अगर स्कूल खुल जाए तो वो भी उसको सामाजिक न्याय की मजबूती देती है उसको बिना खर्च अगर आरोग्य में सबय के जरूत पड़े वो मिले तब जाकर के सामाजिक न्याय के मजबूती मिलती है और इसलिए जिस प्रकारते समाज व्यवस्ता में सामाजिक न्याय जरूरत है बैसा ही राष्ट्र व्यवस्ता में सामाजिक न्याय के अवश्चता है अब देश का कोई हिस्सा पीछे रह जाए अब इक्सित रह जाए ये ये भी सामाजी ज्ञाय के खिलाब है दुर्भाग जिते देश का पुर्वी इलाका भारत का पुर्वी भाग जो सम्रुद्धी से भरा हुआ है लेकिन वहां के नौजवानों को रोजगार के लिए दुसरे इलाके में जाना पड़ रहा है ये स्थिति हमें बदलनी है हमारे देश के उस पुर्वी भाव को इलाका को सम्रुद्ध बना करके सामाजी ज्ञाय की मजबूती भी हम ले देखे लिए असंतुलित विकास शरीर कितना भी स्वस्त क्यों न हो लेकिन एक उंगली को भी अगल लखमा मान गया है तो सरीर स्वस्त नहीं माना जाता है भारत कितना ही सम्रुद्ध हो लेकिन कोई अंक उसका दुरबल रह जाए तो भारत सम्रुद्धी में पीशे है मानना पड़ेग अर इसलिए हम सरवांगेन विकास के पक्ष में सामाजिक न्याय की उस उंचाई को प्राप्त करने के पक्ष में दिसा में हमें आगे बढ़ना है चाहे पूरी विफारत हो चाहे नौर्थीस्थो हमें उन चीजों को प्राप्त करना और उसलिए जो रननीती कितनी सफल देश के कौने कौने में जो पीशे माने जाते थे उसको बोज मान लिया गया था आस्थिति ये बनी है को हंडेट डिस्टिक अपने अपने राज्य में लीड कर रहे हैं राज्य की एवरेज से भी उपर जा रहे हैं और इस सफलता को देख करके सामाजिक नाय कि इस भावन को मजबूत करते हुए सो डिस्टिक में से आगे बढ़ करके जमीनी स्थर पर ले जाने के लिए पांसो ब्लॉक तक उनको एश्प्रेशनल डिस्टिक ब्लॉक के नाते आइडेंटिवाय करके उसको मजबूती कर देने का काम चल रहा है और मुझे विश्वास है कि एश्प सामें भी हम आगे बढ़ रहे हैं मनिये सांसद गण आज विश्व की नजर भारत पर है शित्युद्ध के समय हमारी पहचान कुट निर्पेक्ष देश के रुप में रही उस समय की जो जरूरत थी उसके जो लाब होने थे उस समय से हम गुजरे हैं लेकिन आप भारत का थान कुछ और बना है और इसलिए उस समय गुट निर्पेक्ष की अवस्ता आवश्यक होगी आज हम उस नीती को लेकर के चल रहे हैं जिस नीती को अगर हमें पहचान ना है तो विश्व मित्र के रूप में हम आगे बढ़ रहे हैं हम दुनिया से मित्रता कर रहे हैं दुन नीती करता उस रास्ते पर चल करके भी हम अपनी विश्व मित्र के रूप में भाव आज सभलता पुरवक आगे बढ़ा रहे हैं और मुझे लगता है कि इसका लाप आज भारत को हो रहा है भारत आज दुनिया के लिए एक स्टेबल सप्लाइचेन के रुप में उभर रहा है और आज विश्व की ये जरुवत है और उस आवश्यक्ता की पूरती करने का काम जी ट्वेंटी में भारत ग्लोबल साउथ के आवाज बन करके हो रहा है ये बीज जी ट्वेंटी समीच में जो बीज बोया गया है मेरे देश्वासी आने वाले समय देखेंगे कि वो ऐसा बटवरुक्ष बनने वाला है ऐसा बटवरुक्ष बनने वाला है विश्वास का ऐसा बटवरुक्ष बनने वाला है जिसकी साया में आने वाली पीडियां सदियों तक एक गर्व के साथ अपना सीधा तान करके खड़ी रहेगी ये मुझे विश्वास है कि इस G20 पे बहुत बड़ा काम हमने किया है बाईूफिल एलाइन्स का हम विश्व के नेत्रुत्व करते 150 दिशां दे रहें और भीश्व को देखते ही देखते हे उसकी सदस्तिता ले रह एक बहुत-बड़ा अंदोलन खड़ा होने जा रहा है और जिसका नेत्रुत्व यह हमारा भारत कर रहा है चोटे-चोटे महादवीप उनके साथ भी आर्थिक कोरिडोर बनाने के दिशा में हमने बड़ी मजबुति के साथ कदम उठाये है आदेनी बंदुगान आदेनी उप्राश्पति जी आदेनी स्पीकर महोद आए आज हम यहां से बिदाई लेकर के नए भवन में जा रहे हैं संसत के नए भवन में बैठने वाले और यह शूब है गणेश चतुर्थी के दिन बैठ रहे हैं लेकिन बैए एक आप दोनों महनुभावों को एक प्रार्थना कर रहा हूं एक विचार आपके सामने रख रहा हूं मैं आशा करता हूं कि आप दोनों मिल करके उस विचार पर जहां भी जरुरुत पड़े मन्थन करके कुछ निर्णे अवस्य करिए और मेरी प्रार्थना है मेरा सुजाव है कि अब हम जब नए सदन में जा रहे हैं तब इसकी गरिमा कभी भी कम नहीं होनी चाहिए इसे सिर्फ पुरानी प्रार्लामेंट कहकर के छोड़ दें ऐसा नहीं होना चाहिए और इसलिए मेरी प्रार्थना है कि भविष्य में अगर आप सहमेती दे दोनों महावन भाव तो इसको सम्विधान सदन के रुप में जाना जाए ताकि ये हमेशा हमासे रख्ष के लिए हमारी जीवन प्रेणा बनी रहेगी और जब सम्विधान सदन कहेंगे तब उन महापुर्षों का याद भी उसके साथ जुड़ जाएगी जो कभी सम्विधान सभाम यहां बैठा करते थे गणमान याने महापुर्ष बैठा करते थे और इसलिए भावी पीडी को ये तोफा भी देने का आफसर हमें जाने नहीं देना चाहिए मैं फिर एक बार इस पवित्र भूमी को प्रणाम करता हूँ यहां पर जो तफस्या हुई है जनकल्यान के लिए संकल्प हुए है इसको परिपूर्ण करने के लिए साथ दसक से भी अधिक समस्ते जो पुरशार्थ हुआ है उन सब को प्रणाम करते हुए मैं मरी बारी को विराम देता हूँ और नए सदन के लिए आप सब को शुब कामनाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद बहुत भुत धन्यवाद मानेवर अब मेरा विनम्र निवेदन माननी उप्रयाश्ट्र पती जी कर दो